हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं BA part one semester two का short type answer question, education शिक्षा सब्जेक्ट से BA part one semester two का। देखिए यहाँ BA part one semester two का सब्जेक्ट शिक्षा, एजुकेशन का जो है शिक्षा जो है शिक्षा से जो है सब्जेक्ट हो गया। और इसका शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन पढ़ना हम लोग, short type answer question, short type answer question. Okay, प्रश्न नंबर टू क्या कह रहा है देखिए यहाँ, उपनयन व समावर्तन संस्कार पर प्रकाश डालिए। उपनयन व समावर्तन संस्कार जो है क्या है उस पर हम लोग को फोकस करना है, उस पर हम लोग को बताना है। उपनयन संस्कार क्या है और समावर्तन संस्कार क्या है, उस पर हम लोग क्या करते हैं, प्रकाश डालते हैं। ठीक है, उस पर हम लोग प्रकाश डालते हैं। उत्तर, उपनयन संस्कार क्या है? उपनयन संस्कार जब गुरुकुल में एडमिशन लेने जाया जाया करता था तो एडमिशन की प्रक्रिया जो होती थी वो उपनयन संस्कार कहला जाता था। गुरुकुल में बच्चों को पढ़ाने ले जाया जाता था, उसको उपनयन संस्कार बोला जाता था। सिंपल सी बात है, पूरे वीडियो में पूरे उपनयन संस्कार जो टॉपिक है इसमें यही पढ़ना है। उसकी आयु क्या थी, उपनयन संस्कार एडमिशन ले जाने उसमें क्या क्या किया जाता था। उपनयन संस्कार वैदिक काल में यह संस्कार उस समय संपन्न कराया जाता जब बालक गुरुकुल में गुरु के संरक्षण वैदिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रवेश करता था, एडमिशन लेता था। उपनयन का शाब्दिक अर्थ है पास ले जाना, गुरु के पास, ठीक है, लीडिंग नियर। उपनयन एक धार्मिक संस्कार था। उपनयन क्या था? एक धार्मिक संस्कार था, धर्म से रिलेटेड था। उसको जो है धार्मिक संस्कार, धर्म की शिक्षा दिया करते थे, जिसके द्वारा बालक को भौतिक शरीर के अध्यात्म शरीर प्राप्त होता था। भौतिक शरीर के बाद आध्यात्मिक शरीर की ज्ञान प्राप्ति होती थी। ठीक है, वैश्य की बारह वर्ष उपयुक्त मानी जाती थी। वैश्य की आयु कितनी वर्ष मानी जाती थी? बारह वर्ष। ठीक है, उपनयन के समय बालक की आयु वर्ण के अनुसार हुआ करती थी। वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। ब्राह्मण की आठ वर्ष, क्षत्रिय की ग्यारह वर्ष व वैश्य की बारह वर्ष उपयुक्त मानी जाती। इस संस्कार के समय बालक कोपिन, मेखला तथा हाथ में दंड धारण करता था। गुरु आचार्य बालक अग्नि, इंद्र, सूर्य, सरस्वती आदि की वंदना कर गायत्री मंत्र का उच्चारण करता व यज्ञोपवीत या जनेऊ मेखला धारण कराया जाता। उपनयन संस्कार के बाद द्विज ब्रह्मचारी कहलाता था।
किस किस की? इंद्र, सूर्य, सरस्वती आदि की वंदना कर गायत्री मंत्र का उच्चारण करता था और यज्ञोपवीत या जनेऊ मेखला धारण कराया जाता था। उपनयन संस्कार में जनेऊ का धारण कराया जाता था, ठीक है। संस्कार के बाद द्विज ब्रह्मचारी कहलाता था। जिस प्रकार कलमा के बिना मुसलमान, कलमा के बिना मुसलमान कोई नहीं बन सकता, और वप इस्तेमा के बिना ईसाई, और उपनयन संस्कार के बिना कोई ब्राह्मण, कोई हिंदू जो है हिंदुवादी, ब्राह्मणवादी अध्यात्म शिक्षा उसको नहीं मिल पाती। उसी तरह जिसके कलमा के बिना मुसलमान तथा वप अस्तमा के बिना ईसाई नहीं कहलाता, ठीक उसी प्रकार उपनयन संस्कार के बिना वैदिक शिक्षा की प्राप्ति नहीं होती थी। वैदिक शिक्षा के बिना जो अधूरा रह गया वो अध्यात्म ग्रहण नहीं कर सकता था, ठीक है। समावर्तन संस्कार, ये क्या थे समावर्तन संस्कार बच्चों? देखिए यहाँ समावर्तन संस्कार क्या था? समावर्तन संस्कार देखिए यहाँ समावर्तन संस्कार, जब छात्र अपने विद्यार्थी ब्रह्मचर्य जीवन की समाप्ति कर पुनः गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता, गृहस्थ आश्रम जब घर लौटता था तो उस समय समावर्तन संस्कार का, जैसे आईआईटी आजकल फेयरवेल होता है, पार्टी होती है, विदाई समारोह होता है, जब स्कूल विश्वविद्यालय से हम लोग निकलते हैं तो उस समय समावर्तन संस्कार होते थे गुरुकुल में। उसकी आयु निर्धारित थी और रिटर्निंग घर जाना होता था। उस समय समावर्तन संस्कार विदाई समारोह होता था, उसको हम लोग समावर्तन संस्कार बोलते थे। समावर्तन संस्कार में क्या प्रोसेस था, क्या होता था, उसको हम लोग पढ़ेंगे। ब्रह्मचर्य जीवन की समाप्ति कर पुनः गृहस्थ जीवन में जब प्रवेश करता तब यह संस्कार संपन्न कराया जाता था। कौन संस्कार? समावर्तन संस्कार। यह संस्कार आज के विश्वविद्यालयों को दीक्षांत समारोह से मिलता जुलता। आज के विश्वविद्यालयों के दीक्षांत समारोह से क्या है? मिलता जुलता है। इस संस्कार अर्थात समावर्तन शब्द, समावर्तन शब्द जो है का शाब्दिक अर्थ क्या है? घर लौटना, रिटर्निंग होम। अभी मैंने बताया आप लोग को। यह संस्कार 25 वर्ष की आयु में, कितने वर्ष की आयु में? 25 साल की आयु में, 25 वर्ष की आयु में जो है करता था, होता था। इस संस्कार के बाद छात्र स्नातक कहलाता। इस छात्र के बाद छात्र स्नातक कहलाता। जिस दिन यह संस्कार होता था उस दिन दोपहर के बाद के समय छात्र स्नान करके नए वस्त्र धारण कर गुरु के समक्ष उपस्थित होता था। गुरु के समक्ष क्या होता था? उपस्थित होता था। गुरु पहले उसे मधुपर्क देता था, उसके बाद समावर्तन उपदेश। गुरु पहले उसे क्या देता था? मधुवर्क देता था, पर्क देता था, उसके बाद समावर्तन उपदेश देकर उसे रिटर्निंग होम पहुंचाता था। और रिटर्निंग होम अंत में स्नातक गुरु दक्षिणा देकर गुरु से विदा लेता था। अंत में स्नातक जो स्कूल से रिटर्निंग होम जाता था तो गुरु दक्षिणा देकर और क्या होता था? घर लौटता था, गुरु से विदा लेता था। Thanks for watching, thanks Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में अगला क्वेश्चन बताएंगे बच्चों आप लोग को, ठीक है। Thanks for watching.